RBSE HINDI GYAN के इस भाग में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम कवि सूरदास के परिचय का अध्ययन करेंगे। भक्त कवि सूरदास का जन्म 1540 विक्रम संवत में हुआ। इनके जन्म स्थान के संबंध में विद्वानों में मतभेद है। कुछ विद्वान ये मानते हैं कि इनका जन्म मथुरा से आगरा की ओर जाते हुए रुणकता नामक ग्राम में हुआ और कुछ विद्वान ये मानते हैं कि इनका जन्म दिल्ली के निकट सीही नामक ग्राम में हुआ। इनका स्वर्गलोक गमन 1620 विक्रम संवत माना जाता है। इन्होंने अपनी देह पारसोली नामक स्थान पर त्यागी। इनके पिता का नाम रामदास तथा गुरु का नाम वल्लभाचार्य था। ये भक्ति काल के प्रमुख कवि माने जाते हैं। ये भक्ति काल की सगुण कृष्ण भक्ति काव्यधारा के कवियों में अग्रगण्य हैं। इन्होंने अपनी रचनाओं में ब्रज भाषा का प्रयोग किया। इनकी रचनाएं इस प्रकार हैं: सूरसागर, सूरसारावली, साहित्य लहरी, नल दमयंती और ब्याहलो। इनकी विशेषताएं इस प्रकार हैं। कवि सूरदास के जन्म स्थान और जन्मांध के संबंध में विद्वानों में मतभेद है। डॉक्टर श्याम सुंदर दास इनके जन्मांध के संबंध में कहते हैं कि सूर वास्तव में जन्मांध नहीं थे, क्योंकि श्रृंगार और रूप रंग आदि का वर्णन जो कवि सूर ने किया है वैसा कोई जन्मांध नहीं कर सकता। जो कोमलकांत पदावली, भावानुकूल शब्द चयन, सार्थक अलंकार योजना, संगीतात्मकता कवि सूर की भाषा में है, उसे देखकर ऐसा लगता है कि इन्होंने ब्रज भाषा को साहित्यिक रूप प्रदान किया। कवि सूर ने भक्ति के साथ श्रृंगार को जोड़कर उसके संयोग वियोग दोनों पक्षों का चित्रण किया है। कवि सूर गुरु वल्लभाचार्य की दीक्षा से पूर्व दास्य भाव की भक्ति करते थे, परंतु उनकी दीक्षा के उपरांत वे सख्य भाव की भक्ति करने लगे। hindisahitya में श्रृंगार और वात्सल्य रस के प्रेरणता कवि सूर माने जाते हैं।
यथा मैया कबहू बढ़ेगी चोटी, कितनी बार मोहि दूध पियत भई, यह अजहू है छोटी। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कवि सूर की कवित्व शक्ति के बारे में लिखा है। सूरदास जब अपने प्रिय विषय का वर्णन करते हैं तो मानो अलंकार शास्त्र हाथ जोड़कर उनके पीछे पीछे दौड़ा करता है। उपमाओं की बाढ़ आ जाती है, रूपकों की वर्षा होने लगती है। आशा करता हूँ कि आपको कवि सूर का यह परिचय भली भांति समझ में आया होगा। धन्यवाद।